नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा Commonwealth ऑफ नेशंस के संगठन के बारे में। रिसेंटली barbados ने यह तय किया है कि वो Queen Elizabeth II को अपने राष्ट्राध्यक्ष के पद से हटा देगा। लेकिन क्या इसका मतलब यह है कि barbados Commonwealth को छोड़ रहा है? शॉर्ट आंसर इज नो। लेकिन फिर Queen Elizabeth को हटाने का क्या औचित्य है, इसी पॉइंट को आप समझेंगे इस lecture के अंदर। सबसे पहले तो ये जानकारी ले लो कि 20 अक्टूबर को barbados ने अपनी पहली राष्ट्रपति का चुनाव कर लिया है। सांड्रा मेसन देश की पहली राष्ट्रपति बन गई हैं। अभी शपथ नहीं ली है उन्होंने। 20 अक्टूबर को चुनाव हुआ था, 30 नवंबर को ये शपथ ग्रहण करेंगी और उसी दिन से 30 नवंबर 2021 से barbados, जो कि एक छोटा सा कैरेबियाई देश है, वहां के राष्ट्राध्यक्ष head of state Queen Elizabeth II Britain की महारानी नहीं रहने वाली है। It will be Sandra Mason, she will be the head of the state. तो अब सवाल यह है कि Commonwealth जैसे संगठन का आज के समय में क्या रेलेवेंस है, कैसे ये काम करता है और सबसे बड़ा सवाल, भारत किसका सदस्य क्यों है? इन सवालों का जवाब मैं आपको दूं उससे पहले आप इतना सा जान लीजिए कि Unacademy ऐप पर ये मेरी आईडी है, वहां पर मुझे फॉलो जरूर कीजिए। फायदा ये होगा कि आपको मेरे वहां होने वाली स्पेशल क्लासेस के अपडेट्स, नोटिफिकेशंस प्राप्त हो जाएंगे। इस lecture का और pathfinder के अन्य सभी लेक्चर्स का पीडीएफ आपको pathfinder underscore UPSC Telegram channel पर मिल जाएगा। आइए सबसे पहले कैरिबियन आइलैंड्स की और barbados की लोकेशन को एक बार हम देख लेते हैं। तो अगर हम उत्तर और दक्षिणी अमेरिका के बीच में यहाँ पर निगाह डालें तो आपको कैरिबियन सी देखने को मिलेगा। याद रखिए ये है गल्फ ऑफ मेक्सिको, ये है कैरिबियन सी और ये है अटलांटिक ओशन। यहाँ पर है अटलांटिक ओशन। तो अटलांटिक ओशन और कैरिबियन सी के बीच में कई सारे आइलैंड्स आपको नजर आएंगे। इनमें कुछ आइलैंड्स बड़े-बड़े हैं, तो ये जो बड़े आइलैंड्स हैं इनको कहा जाता है ग्रेटर एंटिलीज, और ये जो छोटे आइलैंड्स हैं जो यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं, इस आइलैंड चेन को कहा जाता है लेसर एंटिलीज। लेसर एंटिलीज में Antigua, Montserrat, Guadeloupe, Dominica, Martinique, Barbados और सेंट लूसिया जैसे कई आइलैंड्स हैं। आपने इनमें से कईयों का नाम सुना होगा। वेस्ट इंडीज नाम से एक क्रिकेट टीम खेलती है, तो वेस्ट इंडीज कोई देश नहीं है, इन्हीं कैरेबियन द्वीप समूह का संगठन है जो एक क्रिकेट टीम के रूप में खेलता है, उसे ही हम वेस्ट इंडीज कहते हैं। यहाँ पर वेस्ट इंडीज नाम का कोई एक कंट्री मौजूद नहीं है। अगर स्पेसिफिकली barbados की बात करें तो यहाँ की आबादी केवल 3 लाख है और area 430 square kilometre, which is very small compare to other countries of the world. और ये लेसर एंटिलीज और ग्रेटर एंटिलीज मैप में आपको दिख रहे हैं। जो पीडीएफ डाउनलोड करते हैं उनकी सहूलियत के लिए मैंने ये वाला मैप भी डाल दिया है। barbados के इतिहास की अगर हम बात करें तो 17वीं सदी में पहली बार यहाँ पर लोगों ने कदम रखा, उसके पहले इस आइलैंड पर कोई नहीं रहता था। ब्रिटिश यहाँ पर आते हैं और गन्ने की खेती करवाना शुरू करते हैं। उसके बाद बहुत सारे स्लेव्स लाए गए अफ्रीका से और आज ज़्यादातर आबादी जो है वो उन्हीं अफ्रीकन्स के वंशज हैं। तो यहाँ 1966 तक ब्रिटिश कॉलोनी थी, barbados ब्रिटिश शासन के अधीन था। 1966 में इन्हें आज़ादी मिलती है, लेकिन अन्य कैरेबियाई देशों के मुकाबले barbados का कल्चर ब्रिटेन से काफ़ी मिलता जुलता था, तो इसीलिए इनके ब्रिटेन के साथ काफ़ी प्रगाढ़ संबंध थे, बहुत अच्छे संबंध थे। इसीलिए इन्होंने क्वीन एलिजाबेथ को अपना राष्ट्राध्यक्ष भी बनाए रखा। barbados के कई स्टैम्प्स तक में आप महारानी एलिजाबेथ द्वितीय की फोटो देख सकते हैं। आज़ादी के बाद जब इन्होंने अपना संविधान लागू किया तो उसमें यह बात साफ कही गई कि राष्ट्राध्यक्ष ब्रिटिश राजा या रानी होगी, British monarch is the head of the state. और ब्रिटिश मोनार्क को यानी कि ब्रिटिश क्राउन को barbados में रिप्रेजेंट करने के लिए गवर्नर जनरल होगा। तो जैसा भारत में आज़ादी के पहले होता था गवर्नर जनरल, वाइसरॉय, वो सिस्टम वहां पर अभी भी मौजूद है। तो गवर्नर जनरल रोजमर्रा के काम नहीं करेगा, एक्चुअल डेमोक्रेसी तो वहां पर भी है। barbados में भी एक प्राइम मिनिस्टर होते हैं और सिस्टम बिल्कुल भारत जैसा है, वही Westminster model of government follow होता है। जनता के द्वारा चुना गया एक हाउस ऑफ असेंबली है जो कि लोअर हाउस है। यहाँ पर जो सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है जिसके पास बहुमत है उसी से प्राइम मिनिस्टर को चुना जाएगा और वो हेड ऑफ द गवर्नमेंट है। लेकिन जो राष्ट्राध्यक्ष है, Head of state, वो ब्रिटिश मोनार्क होगा और उसको रिप्रेजेंट करने के लिए गवर्नर जनरल। लेकिन barbados के लोग काफी समय से डिमांड कर रहे थे कि अब समय आ गया है कि ब्रिटिश मोनार्क को हटाकर हमारा अपना राष्ट्राध्यक्ष यानी कि एक प्रेसिडेंट होना चाहिए। और ये कह रहे थे कि हमें कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की से रिपब्लिक की तरफ ट्रांजिशन कर देना चाहिए। तो रिपब्लिक वो देश होता है जहां पर राष्ट्राध्यक्ष हेरिडिटरी नहीं है, राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, वहां पर राष्ट्राध्यक्ष का चुनाव होता है। जैसे कि भारत, तो भारत के अंदर प्रेसिडेंट का चुनाव होता है, so India is a republic, France is a republic. लेकिन यूके रिपब्लिक नहीं है क्योंकि वहां पर Head of state रानी है, रानी के मरने के बाद उसका बेटा होगा, उसके बाद उसका बेटा बनेगा। तो barbados में ये सुझाव पिछले कई दशकों से चल रहा है कि रानी को हटाकर एक राष्ट्राध्यक्ष खुद का चुना जाए, प्रेसिडेंट बनाया जाए, ताकि barbados एक रिपब्लिक बन जाए और मोनार्की ना रहे। तो फाइनली ये देश अपनी आज़ादी की 55वीं सालगिरह के दिन 30 नवंबर को प्रेसिडेंसी अपनाकर रिपब्लिक बन जाएगा। याद रखिए कि चाहे देश में डेमोक्रेसी हो लेकिन वो फिर भी मोनार्की हो सकता है, जैसा कि यूके है, और डोमिनियन भी हो सकता है जैसे कि कई अन्य देश हैं। अब प्रेसिडेंट रिपब्लिक में Head of state होता है और मोनार्की और डोमिनियन में राजा या रानी Head of state होते हैं। दोनों ही प्रकार की सरकारों में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी भी हो सकती है जिसके अंदर प्रधानमंत्री होगा जैसा कि यूके में है, या फिर एक तानाशाही सरकार भी हो सकती है जैसे कि चाइना में है। क्या barbados ब्रिटिश मोनार्क को अपने Head of state के पद से हटाने वाला पहला देश है? जी नहीं, ऐसा कई देश कर चुके हैं। जिम्बाब्वे हटा चुका है, मॉरिशस हटा चुका है, लेकिन हाँ ये बहुत ही रेयरली होता है। पिछले 30 सालों में केवल एक मॉरिशस है जिसने Queen Elizabeth II को Head of state से हटा दिया था। तो लगभग 30 साल बाद barbados ऐसा करने वाला दूसरा देश बन रहा है। लेकिन barbados के कई पड़ोसी देश हैं जो बहुत लंबे समय से रिपब्लिक के रूप में काम कर रहे हैं। तो जैसे Guyana, Trinidad and Tobago, Dominica, इन सब ने 1970 के दशक में ही महारानी एलिजाबेथ द्वितीय को Head of state के पद से हटा दिया था। लेकिन आज भी ये सभी Commonwealth के सदस्य जरूर हैं। अब महारानी Commonwealth के सभी देशों की Head of state नहीं होती है, ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है। जिन देशों की head of state Queen Elizabeth है उन्हें कहा जाता है the realm, the queen's realm. Realm यानी कि ये रानी का रीजन है जहां पर वो राज करती है। लेकिन Commonwealth देश सभी ऐसे नहीं है जहां पर British monarch head of state होता है। तो दुनिया में अभी केवल 16 ऐसे देश हैं जहां पर महारानी Head of state है। एक जमाने में 38 हुआ करते थे 1960s के आसपास, लेकिन अब 16 ही बचे हैं। ज्यादातर ने Head of state हटा दिया है ब्रिटिश मोनार्क को। ये उन सभी 16 की लिस्ट है। अब barbados भी इससे अगले महीने बाहर हो जाएगा तो 15 बचेंगे। तो बड़े देशों में केवल अब ऑस्ट्रेलिया है, कनाडा है, न्यूजीलैंड है और एक पापुआ न्यू गिनी भी एरिया के हिसाब से काफ़ी बड़ा देश है। बाकी कई सारे तो छोटे छोटे आइलैंड कंट्रीज हैं, इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। और हाँ, एक तो यूके खुद है। तो इस तरह से आप इस मैप में देख सकते हैं कि कौन से वो कंट्रीज हैं जहां पर British monarch head of state है। अब ये सभी देश Commonwealth के भी सदस्य हैं। तो ये Commonwealth क्या है? चौपन देशों का, 54 कंट्रीज का एक एसोसिएशन है। इनमें से ज्यादातर देश पूर्व ब्रिटिश कॉलोनीज रहे हैं या फिर आज भी ब्रिटिश डिपेंडेंसी है। यहां पर डिपेंडेंसी का मतलब वो द्वीप हैं जो ब्रिटेन पर डिपेंडेंट है, पूरी तरह से स्वायत्त नहीं है। ग्वेंडसे, आइल ऑफ मैन और जर्सी, ये तीनों ब्रिटेन के पास में ही स्थित हैं। लेकिन कुछ देश Commonwealth में ऐसे भी हैं जो कभी ब्रिटिश कॉलोनी नहीं रहे हैं। मोजाम्बिक और रवांडा, मोजाम्बिक तो एक पोर्चुगीज कॉलोनी था, फिर भी इनको शामिल कर लिया गया Commonwealth के अंदर। तो सारे देश ऐसे नहीं है जो ब्रिटिश कॉलोनी रहे हो। ये पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। लेकिन मेजॉरिटी, ज्यादातर देश ऐसे हैं जो ब्रिटिश कॉलोनी रह चुके हैं या आज भी ब्रिटिश डिपेंडेंसी हैं। तो ये ग्रीन कलर में जितने भी देश आपको नजर आ रहे हैं, mostly Africa, South Asia, Australia, Canada, ये वो देश हैं जो आज भी Commonwealth ऑफ नेशन में शामिल हैं। तो मॉडर्न Commonwealth की शुरुआत कैसे हुई? 19वीं और 20वीं शताब्दी की शुरुआत में जब ब्रिटिश एम्पायर में से कुछ हिस्सों को स्वायत्तता दे दी गई, for example Australia, South Africa, Canada, तो कुछ पॉलिटिशियंस को ऐसा लगा कि क्यों ना इनको साथ में जोड़कर रखा जाए ताकि कल को कभी जरूरत पड़े तो इनसे सपोर्ट लिया जा सके। तो ऐसे में कनाडा और ऑस्ट्रेलिया जैसे सेल्फ गवर्निंग टेरिटरीज ब्रिटेन के साथ एसोसिएटेड रहते हैं, जुड़कर रहते हैं। किस तरह से? Commonwealth की तरह से। तो ये नाम ही ऐसा है कि Commonwealth, हमारी एक सबकी साझा संपदा। Commonwealth का जो मॉडर्न प्रारूप है वो 1947 के बाद ही जन्म लेता है, जब ब्रिटेन की सबसे बड़ी कॉलोनी भारत को आज़ाद किया गया। दो देश में बांटा जाता है इसे, भारत और पाकिस्तान, और ये दोनों ही देश Commonwealth को ज्वाइन कर लेते हैं। उस समय इस संगठन का नाम था द ब्रिटिश Commonwealth, लेकिन तब ब्रिटिश शब्द को वहां पर हटा दिया गया क्योंकि ब्रिटिश से ऐसा लगता है कि केवल एक देश यहां पर इंपॉर्टेंट है, ब्रिटेन, तो ब्रिटिश हटा दिया गया और क्राउन एलिजियंस हटा दी गई। एलिजियंस का मतलब यह है कि जो भी देश उस वक्त Commonwealth को ज्वाइन करता था उसे यह कहना जरूरी था कि हम राजा या रानी को, ब्रिटिश राजा या रानी को अपना राष्ट्राध्यक्ष मानते हैं। लेकिन भारत की आजादी के बाद ये कंडीशन हटा दी जाती है। हालांकि ब्रिटेन का राजा या रानी Commonwealth के अध्यक्ष अभी भी हैं। Official head of the Commonwealth is still the British monarch. आज भी Queen Elizabeth II Commonwealth की अध्यक्ष हैं। एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपको बताता हूं कि इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 जब ब्रिटेन की पार्लियामेंट में पास किया गया था, इस कानून से भारत को आजादी मिली थी, उसमें टेक्निकली ये कहा गया था कि भारत को एक डोमिनियन के रूप में इंडिपेंडेंस दी जा रही है। भारत और पाकिस्तान दो डोमिनियन बनाए जा रहे हैं और डोमिनियन का मतलब ही यही है कि ये ब्रिटिश Commonwealth का हिस्सा है। लेकिन इन दोनों डोमिनियन को Commonwealth से हटने की आजादी होगी, right to secede from the Commonwealth ये इन्हें मिलेगा। इसके साथ ही secretary of state for India का ऑफिस खत्म करके इन दोनों देशों को संभालने के लिए या जो भी ट्रांसफर ऑफ पावर का काम है वो देखने के लिए जिम्मा दे दिया गया secretary of state for Commonwealth affairs को। तो इस तरह से इस कानून के अंदर भी ब्रिटिश Commonwealth का ऑफिशियली जिक्र था। 15 अगस्त 1947 से लेकर 26 जनवरी 1950 के दिन तक भारत Commonwealth का हिस्सा था एज अ डोमिनियन। तो भारत भी एक डोमिनियन था, पाकिस्तान भी डोमिनियन था और भारत का और पाकिस्तान का दोनों का Head of state ब्रिटेन का राजा उस समय था। भारत ने जब अपना संविधान लागू किया उस दिन भारत एक रिपब्लिक बन जाता है और हमने ब्रिटिश राष्ट्राध्यक्ष को हटाकर अपने खुद के राष्ट्रपति को चुना। लेकिन पाकिस्तान में यह सिस्टम 1956 तक चलता रहा। पाकिस्तान 1956 तक एक ब्रिटिश डोमिनियन था, उसके बाद वहां पर राष्ट्रपति का पद बनाया गया क्योंकि उनको कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में ज्यादा समय लग गया था। अब भारत ने 1949 में यह तय कर लिया था कि हम अपना राष्ट्राध्यक्ष खुद चुनेंगे, प्रेसिडेंट होगा भारत का, लेकिन हम Commonwealth का हिस्सा रहेंगे। भारत ने यह डिक्लेयर कर दिया था 1950 से पहले ही कि हम Commonwealth की फुल मेंबरशिप को रखेंगे और ब्रिटिश क्राउन वो Commonwealth का हेड होगा, लेकिन हमारा Head of state नहीं है। तो ब्रिटेन का राजा भारत का राजा नहीं कहलाएगा, लेकिन हाँ Commonwealth संगठन के Head of state के रूप में हम स्वीकारते हैं कि ब्रिटेन के राजा को हम ओके कर देते हैं। तो ये एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेरेशन जो है, क्योंकि ये संविधान में नहीं था, इससे भारत की संप्रभुता पर और स्वायत्तता पर कोई असर नहीं पड़ता है। इससे भारत के एक गणतंत्र होने पर भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि ना तो ब्रिटेन के राजा रानी का भारत के अंदर कोई रोल है, कोई संवैधानिक रोल नहीं है। हाँ, ऐसे ही कभी आना है तो आइए, स्वागत है, लेकिन आपको आने की जरूरत नहीं है। There is no need for the British crown to have any duty in India. साथ ही साथ भारत में ऐसा कोई काम नहीं है जो ब्रिटिश राजा या रानी के नाम पर होता हो। जैसे कि भारत के अंदर आर्मी ऑफिसर्स को जब अपॉइंट किया जाता है तो उन्हें कमीशन मिलता है और वो कमीशन राष्ट्रपति के नाम से दिया जाता है। The president is the one who is commissioning those officers.
ब्रिटिश राजा या रानी उन्हें कमीशन नहीं करते। आज़ादी के पहले किया करते थे, लेकिन अब नहीं। तो ब्रिटिश क्राउन का भारत में ऑफिशियली कॉन्स्टिट्यूशनली कोई रोल अब नहीं बचा है। लेकिन भारत Commonwealth का सदस्य आज भी है। क्यों? Because of international diplomacy. तो भारत को डेफिनेटली उस समय लगा था कि Commonwealth का हिस्सा रहेंगे तो 50-55 देश हैं, इनके साथ जुड़े रहने में फ़ायदा है, आर्थिक तौर पर, पॉलिटिकली, कल्चरली, हर तरह से भारत को फ़ायदा ही होता, बेनिफिट ही होगा। और भारत काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है CHOGM में, जो Commonwealth head of government meet होती है, यानी कि इन सभी हेड ऑफ गवर्नमेंट प्रधानमंत्रियों की जो एक बैठक होती है हर दो साल में होती है, इसमें भारत ने काफ़ी एक्टिव रोल प्ले किया है। ट्वेंटी फोर्थ CHOGM जो है वो भारत ने होस्ट किया था दिल्ली में उन्नीस सौ तिरासी में। अब ये Commonwealth काम कैसे करता है? तो देखो, Commonwealth बहुत लूज एसोसिएशन है, ना तो इनका कोई चार्टर था ना कोई संविधान था 2012 तक। 2012 में जाकर इन्होंने अपना एक संविधान बनाया है। 16 तरह की वैल्यूज के बारे में जिक्र किया गया है, democracy, gender equality, sustainable development, अंतर्राष्ट्रीय शांति, इन सभी के लिए काम करने वाले देश Commonwealth का हिस्सा बन सकते हैं। हर दो साल में इनकी एक मीटिंग होती है, इसको CHOGM कहा जाता है, चोगम भी कहते हैं कई बार, पता नहीं किसने नाम रखा है। CHOGM जो है इसमें जितने भी राष्ट्रों के गवर्नमेंट्स के हेड हैं, it is called the head of government, remember not head of state meeting, वो आकर मुलाकात करते हैं। तो भारत की तरफ से प्रेसिडेंट नहीं जाएंगे, प्राइम मिनिस्टर जाएंगे, क्योंकि Head of state वो इक्वालिटी नहीं रखना चाहते ना, वो Head of state वहां पर ब्रिटेन की महारानी को ही रखना चाहते थे, इसीलिए सबसे इंपॉर्टेंट स्थान वहां पर Queen Elizabeth II का है। तो हर दो साल में ये मीटिंग होती है। इस बीच जो भी एजेंडा है दो साल के बीच में वो लंदन बेस्ड सेक्रेटरीट के माध्यम से करा जाता है। सेक्रेटरीट में एक सेक्रेटरी जनरल होता है और इसी सेक्रेटरी जनरल के द्वारा कई सारे काम किए जाते हैं। 95 में इन्होंने Commonwealth मिनिस्टीरियल एक्शन ग्रुप की स्थापना करी थी। ये देखता है कि कोई भी देश Commonwealth के आदर्शों के खिलाफ जाकर काम ना कर रहा हो, अगर कर रहा है तो फिर उसको निकालो। इस तरह के एक्शन इस CMAG के द्वारा लिए जाते हैं। अब एक खास बात यह है कि Commonwealth के देशों में कोई भी बाइंडिंग ऑब्लिगेशन नहीं है, यानी कि कोई ऐसा समझौता नहीं है जो कहता हो कि आपको ये काम करना जरूरी है। यूके अगर लड़ाई लड़ने जा रहा है तो आपको अपनी सेना भेजनी जरूरी है, ऐसा कहीं कुछ नहीं लिखा गया है। यहाँ पर आपको जो भी फॉलो करना है आप करिए, अगर आप नहीं करेंगे तो मैक्सिमम यही होगा कि आपको Commonwealth से बाहर निकाल दिया जाएगा, दैट्स इट. उसके अलावा और कोई पनिशमेंट नहीं हो सकती, मतलब यही पनिशमेंट है। कलेक्टिव मेजर इनका यही है, 20 सालों में जो देखने में आया है कि अगर आप कुछ नहीं मानते तो आपको या तो संगठन से बाहर निकाल देंगे या फिर आपके खिलाफ आर्थिक सैंक्शंस लगाए जाएंगे। हो सकता है कि Commonwealth के देश आपके साथ व्यापार ना करें, दैट्स इट. तो इन्हीं आदर्शों पर नहीं चलने के कारण Commonwealth ने कई देशों को बाहर भी निकाला है, जैसे कि 1980 के दशक में जब साउथ अफ्रीका में अपार्थाइड था तो उसके खिलाफ इन्होंने काफ़ी कैंपेन चलाया, कुछ समय के लिए उसको भी बाहर कर दिया था। 1995 में नाइजीरिया की मेंबरशिप हटा दी गई जब वहां पर कुछ राइटर्स को मार दिया था, फांसी की सजा दे दी गई थी।
2000 में फिजी में जब मिलिट्री तख्ता पलट हुआ उसके बाद इसे भी हटा दिया गया। 2002 में जिम्बाब्वे को सस्पेंड कर दिया गया जब वहाँ पर इलेक्शंस फ्री एंड फेयर नहीं हुए थे। उसके बाद जिम्बाब्वे ने कहा हमें तो रहना ही नहीं है यहाँ पर, हम निकल जाते हैं Commonwealth से। पाकिस्तान में सैन्य तख्ता पलट होने के बाद जनरल परवेज मुशर्रफ के पावर में आने के बाद दो बार इसे भी Commonwealth से बाहर निकाला गया है। 2013 में अफ्रीकी देश गैम्बिया ने यह कहा कि हमें नहीं रहना Commonwealth में, ये एक नियो कॉलोनियल इंस्टीट्यूशन है, इसके माध्यम से कॉलोनियल लेगेसी को आगे बढ़ाया जा रहा है। लेकिन 2018 में जब वहां पर सरकार बदली तो फिर से गैम्बिया ने Commonwealth को ज्वाइन कर लिया। अब इस Commonwealth में रहने के फायदे क्या हैं? देखिए, फायदे ये रहते हैं, एक तो Commonwealth गेम्स होता है तो वहां पर आप मेडल ले आते हो, आपको खुशी मिलती है कि ओलंपिक से ज़्यादा मेडल हम यहाँ पर लेकर आ रहे हैं। दूसरा, Commonwealth fund for technical cooperation एक इकोनॉमिक फंड है जिससे कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं कई देशों को। तीसरा बेनिफिट ये है कि देखो कहीं ना कहीं ब्रिटिश कॉलोनियल लेगेसी है तो कॉमन कल्चर तो है, और इसी कॉमन कल्चर का फायदा उठाकर इस सी एच ओ जी एम में कई बार दूसरे डिप्लोमेटिक लक्ष्य साधे जाते हैं। तो भारत को मान लो अगर यूएन में किसी अपकमिंग वोट के लिए मेंबर्स का सपोर्ट चाहिए तो भारत के प्रधानमंत्री वहां जाकर सी एच ओ जी एम में भी लोगों से बात कर सकते हैं कि आप हमें सपोर्ट कीजिए। तो ये भी एक प्लेटफॉर्म है मल्टीलैटरल डिप्लोमेसी के लिए, और जितने डिप-, जितने डिप्लोमेसी के प्लेटफॉर्म हो उतना बेहतर रहता है। और तीसरा और एक ऐसा रीज़न जो आपको कहीं लिखना नहीं है और ना ही आपको कहीं किसी इंटरव्यू में बोलना है, लेकिन वो मैं आपको समझा रहा हूँ, एक समझने वाली बात होती है। ब्रिटेन आज एक कॉलोनियल एम्पायर नहीं रहा है। आज से 100 साल पहले दुनिया का एक चौथाई भूभाग, 1/4 of the entire world was under the control of Britain, लेकिन आज बिल्कुल नहीं है। अब लेकिन उस पावर को जाने में समय लगेगा, तो अब चाहे वो शक्तियां चली गई है, लेकिन उन शक्तियों के जाने का एहसास अभी तक ब्रिटेन भूल नहीं पाया है, और उसी एहसास को समेटे रखने के लिए Commonwealth नेशन को वो बनाकर बैठा है। उसे दिखाने में अच्छा लगता है दुनिया को कि 50 देश हमारे बुलावे पर आते हैं, सबके प्रधानमंत्री आकर मीटिंग करते हैं। तो बस ये उस तरह की एक लेगेसी है। अब ये बात आप कहीं लिखना मत, बाकी आप सब समझदार हैं। pathfinder को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा समझदार बनेंगे। और अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक ज़रूर करें। टेलीग्राम चैनल यहाँ पर आपको दिख रहा है, अगर आप यूपीएससी के एस्पिरेंट हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं। भारत के बेस्ट एजुकेटर्स यहाँ लाइव पढ़ाते हैं। प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के आपको कोर्सेज यहाँ देखने को मिलेंगे, सब्सक्रिप्शंस। इन सभी सब्सक्रिप्शंस पर आपको 10% डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। ऑप्शनल के कोर्सेज भी यहाँ अवेलेबल हैं। इन सभी कोर्सेज को ईएमआई ऑप्शन पर अवेल करा जा सकता है। कैसे करना है, इस वीडियो के नीचे जो पहला लिंक है डिस्क्रिप्शन में उस पर क्लिक कीजिए, आगे अपने आप समझ में आ जाएगा। मेरा एक ऑनगोइंग प्लस कोर्स है NCERT Polity का, उसको ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक पर क्लिक करें। Plus members can join this course. UPSC के जीएस और ऑप्शनल के कंबाइंड कोर्सेज पर इस वक्त बहुत अच्छे ऑफर्स चल रहे हैं, तो इनका फायदा ज़रूर उठाइए। 9 मंथ्स, 3 मंथ्स और 1 ईयर के कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। मेरा सुझाव ये है कि एक साल वाला कोर्स आप अवेल करें ताकि आपको नोट्स और टेस्ट सीरीज इसके साथ फ्री में मिल जाएं। हमारी फ्री टेस्ट सीरीज चल रही हैं, उनका भी फायदा उठा सकते हैं। हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, इन बैचेस को आप ज्वाइन कर सकते हैं as soon as you become a plus member. Mains answer writing batches भी स्टार्ट हो चुके हैं, do join them for your mains.
रविवार को यानी कि कल Unacademy Combat आने वाला है, तो अगर आप इन सभी सब्सक्रिप्शंस को स्कॉलरशिप पर फ्री में अवेल करना चाहते हैं तो कॉम्बैट में अच्छी रैंक लेकर आइए और स्कॉलरशिप जीत लीजिए। लिंक नीचे पहले कमेंट में मिल जाएगा, अनलॉक कोड आपको यहाँ पर दिख रहा है। इसी के साथ आपसे अलविदा लेते हैं। Thank you very much for watching this. Have a great day.